सुगम और मेरे चानल पर फिट से एक बर आपका स्वागत है तो आज मैं अगें आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी सी रेसिपी लेके आई हूँ रेसिपी और आप अपने इस रेसिपी को और पंदा दिन तक खा लिया आपने इसे लोगोटा है तो कमर के ओस पास की चरवी कितने अच्छे के से मैट होती है साथ ही साथ जो लोग भी तुड़ासा एज के उसे लड़ रहे हैं फाइन लाइन स्पेस पे दिख रहे हैं पेस का ग्लो चला गया है आप बहुत जल्दी अपने एज ज़े यानि कि अगर आप 28 के हूँ तो आप 35 के लगते हो 40 के लगते हो इस चीज से जूज रहे हैं अगर आपने इस रेसिपी को अपनी जिन्दगी में एड कर लिया यानि कि अगर वीक में आप इसे 3 अगर 3 to 4 डे आपने इसे एड कर लिया किसी भी टाइम एक टाइम तो आप सोच नहीं सकते हैं कितना ज़्यादा मैजिक होने वाला है आपकी एज के साथ एवेण आपकी वेट के साथ मतलब तो मैं मैं इसे हमेशा ले तरह कोशिश करके कोशिश करती हूँ कि वीक में इसे 4 टाइम लूनू कभी कभी मैं ब्रेकफास में दो आप इसके साथ बहुत अच्छा आप इसके साथ टमाटली की चटनी लगा सकते हैं मतलब यम्मी से भी यम्मी रेसिपी है लोगों का यह जो भ्रहम है कि वेट लॉस की रेसिपी टेस्टी नहीं होती है तो एक बार उनको मेरे चानल का लिंक जरूर भीजे और तब आप उससे पूछे कि वेट लॉस की जो डि सब्सक्राइब करें एक लाग सब्सक्राइबर हो जाए बहुत धमासी पार्टी होने वाली है और बगल का जो बैल आइकन है उसे प्रेस करना जरूर बूलिए और जिन भी अभी तक जिन जहां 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 वोटिंग नहीं हुई है प्लीज करके वोट डालने जाहिए यह का अधिकार है मैं कल बोट डाल के आई हूं तो जल्दी जल्दी से बोट डालिए तो चले चलते हैं वीजो की तरह तो फ्रेंट्स इस रस्पी को बनाने के लिए आपको यहां पे 4-5 टेबलिस्पून बेशन चाहिए अगर आप दो खाते हो तो आप क्वांटिटी बढ़ा लिए टक्ति नहीं बहुत जबर राणी नहीं मैं दिखाती हूं कैसा आपको ready करना है इसमें मैं लगभग जीरा पाउडर डालूँगी आप आप और मसाल आट्स कर सकते हैं टर्मरी गड्स कर सकते हैं मैं सेंधा नमक आट करूंगी धिहान रख कि आपको सेंधा नमक हेलेन आप इसमें हरे में चैट कर सकते हैं आप इसमें प्याज एड़ कर सकते हैं इसके बाद आपको पानी के help से इसका एक बैटल रेडी करना है और विक्सर की help से मैं इसे करती हूँ ताकि जो है बिल्कुल भी गुलती नहीं पड़ती है या फिर मतबकि जो है वो बेसन अच्छे गोल जाता है मुझे इसी से ही इजी होता है मैं कुछ भी जब बैटर रेड़ी करती हूं इसी से ही रेड़ी करती हूं मुझे अभी थोड़ा सा लग रहा है कि पानी ओर डालूंगी टू टू थेबल स्पून में और डालके बस यह मेरा जो है वो रड़ी आप देख सकते हैं नहीं बहुत रनी है नहीं बहुत थिक है तो यह जो बैटर है पुरी तरह से रेड़ी है और इसके बाद मैं पैन में या तो आप ऑली वोल से ग्रीस करिए या फिर आप इसे गी से भी कर सकते हैं मिराज ऑली वैल खत्म हो गया तो मैं इसमें घी डालने वाली हूं हाफ टे बैटर है इसमें अच्छे से डालके पूरा फैला दीजे फैलाने के बाद आपको दोनों तरफ से ढख के पकाना है कि लो फ्लेम पे ही बागाना है तो इस तरह से आप देख सकते हैं रनी है तभी यह पूरी तरह से फैल जाएगा वरना है वह एक जगा बैट जाएगा और बिल्कुल भी नहीं और यह पूरा प्मान के बराबर मैं पूरा एक जो है रडी कर सकते हैं बैटर आप देख सकते हैं फ्लेकरा से फिनिश हो चुका है लो फ्लेम पे ही पकाईए धग के पकाईए क्योंकि जो ऑईल है वो कम है तो यह भाप के ही द्वारा पके का धीमी चैसा को छाधे हो वैसा ले लुप फिर मैं दूसरी से ढग कर कके पकाँगी के साक्षा के साथ लेए पिसे नागम करे सकते हैं पर ऊत्य के प्यत्ति जापीश फोन ठीकि में तो यहां तो थे its कजिए प्लेंज़ शाब problem बहुत अच्छे से हो जाएंगी बहुत अच्छे से loss होगा और साथ ही साथ जो skin की भी problem है वो भी कहीं न गहीं जाएंगी वीडियो अच्छा लगा हो, informative लगा हो तो भर-भर के like कर देज़ेगा, channel पसंद आया हो बहुत पसंद आया हो तो share कर लिजेगा, अगर कुछ-कुछ पसंद आया हो तो जल्दी से वीडियो लाइक कर देज़ेगा वीडियो का हमें कोई भी पैसा नहीं मिलता है जस्ट आपके इस like से हमें appreciation मिलती है, हमें motivation मिलता है कि हम आगे वीडियो बनाएं और like से हमें ये भी पता चलता है किस तरह के content आप prepare करते हो recipe prefer करते हो आप drink prefer करते हो, आप diet plan prefer करते हो आप exercise prefer करते हो, इस ते से हमें ये पता चलता है तो मिलती हूँ बहुत ही चल्दी एक नय वीडियो के साथ तब तक के लिए, bye bye